हेलो दोस्तों, आप सबका फिर से एक बार स्वागत है मेरे channel organic and hydroponic urban GrowPro पर। दोस्तों, आज हम हमारे ककुम्बर की बेलों को मंडप की मदद से सपोर्ट करने जा रहे हैं। आप देख सकते हैं कि मेरे जो ककुम्बर के प्लांट है वो अभी लगभग चार पत्ती पर आ गए हैं। इसके बाद एक पत्ती और, और उसके बाद उसमें बेल बनना शुरू हो जाएगा। इससे पहले हमें उसके मंडप की पूरी तैयारी कर लेनी पड़ेगी। आज के इस वीडियो में मैं आपको ककुम्बर में एक नए तरीके का मंडप जो वर्टिकली रहेगा और इन जाली की मदद से रहेगा, उसको किस तरह फिट किया जाए उसकी पूरी माहिती देने वाला हूँ। पूरी माहिती पाने के लिए जुड़े रहेगा वीडियो के अंत तक। आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, अभी आप देख सकते हैं कि हमारे ककड़ी के पौधे जो पांचवा पत्ता निकाल चुके हैं कुछ, और छठे की तैयारी है। तो दोस्तों, अब हम नेट बांधने का काम शुरू कर रहे हैं। उसके लिए हमने कुछ सामान इकट्ठा करके रखा हुआ है, जिसमें से मेन है ये नायलॉन की नेट और ये नायलॉन का वायर। इन दोनों की मदद से हम इसका मंडप बनाएंगे। मंडप बनाने के लिए पहले हमने क्या किया, ये जो नायलॉन की नेट है उसको फैला दिया है और उसके अंदर अभी हम ये जो वायर है उसको परो रहे हैं। वायर की मदद से हमारा जो नेट है उसको सपोर्ट मिलेगा एक्स्ट्रा, और एक बार वायर लगाने के बाद हम इसको इस खंभों की मदद से ऊपर से लटका देंगे। तो पहले हम वायर लगा देते हैं, इसके बाद खंभे पर लटकाएंगे। तो अभी आप दोस्तों देख सकते हैं कि हमारी ये ट्रेलिस तैयार हो गई है और हमने ये करीब छः फुट में फैलाई है और इसको इस तरह से ऊपर और नीचे से धागे से टाइट कर दिया है। और ये जो अभी नेट है इसके ऊपर, जैसे हमारी ये मटर की बेल है, इसको हम बहुत ही आसानी से ऊपर चढ़ा सकते हैं। हमें करना होगा एक बार इसको इसको टच करा देना होगा। अभी मटर की बेल इसके ऊपर आसानी से चढ़ जाएगी। इसी तरह ककड़ी या अन्य बेलों के लिए भी हम इसी तरह का मंडप बना सकते हैं, जो बहुत ही फास्ट है और एक बार ये ऊपर चढ़ गई अपने आप सपोर्ट लेकर ये बढ़ती रहेगी। देखिए, ये एक बहुत ही आसान तरीका है मंडप बनाने का और उससे हमारी मेहनत भी बचती है और बेलों को अच्छी तरह सपोर्ट मिलती है, जिससे हमारे आने वाली फसल भी अच्छी होने की संभावना है। तो दोस्तों, आपको ये मंडप पद्धति कैसे लगी मुझे कमेंट में लिख के बताइएगा। और यदि आप भी ककड़ी या मटर या इस तरह की हल्की फुल्की बेलें वर्गीय सब्जियां कर रहे हैं तो इस तरह नायलॉन नेट यूज़ करके बहुत ही अच्छा मंडप बहुत ही जल्दी तैयार कर सकते हैं। Happy growing.